PaddyCreative Toons.
Surya बहुत डर जाता है। वो भागा भागा तालाब के पास जाता है। वो वहाँ पे देखता है कि उसका रिक्शा तालाब के पास है। तभी
अरे माधव भाई, मेरा रिक्शा यहाँ पे क्या कर रहा है और तुम उसे यहाँ पे क्यों लाए हो?
माधव सूर्या को बताता है कि अब वो तुम्हारा रिक्शा तालाब में फेंक देगा। तुम्हारी वजह से मैं बहुत परेशान हो रहा हूँ। तुमने कम किराए के चक्कर में मेरे सारे ग्राहक छीन लिए।
अरे भाई, मैंने कहाँ छीने ग्राहक, तुम ज़्यादा किराया लेते हो, इस वजह से तुम्हारे पास से सारे ग्राहक चले जाते हैं। इसमें मेरी क्या गलती है?
बस बहुत हुआ, अब मैं नहीं छोड़ूंगा। अब तुम्हारा रिक्शा गया, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। माधव रिक्शा को तालाब में धक्का दे देता है।
नहीं, ये क्या किया भाई?
माधव वहां से भाग जाता है और सूर्या बहुत ही निराश होता है। वो सोचता है कि अब मैं क्या करूं, रिक्शा को कैसे निकालूं? अगर रिक्शा नहीं चलाऊंगा तो मेरे घर में सब खाना कैसे खाएंगे। सूर्या तालाब के पास जाता है। वो तालाब की तरफ देखकर बोलता है, अब मैं अपने रिक्शा को कैसे निकालूं? तभी अचानक से एक जादुई जलपरी तालाब में से बाहर निकलती है।
अरे आप कौन हो?
मैं इस तालाब की देवी हूँ और मैं इस तालाब में ही रहती हूँ। तुम्हें इतना दुखी देखकर मैं खुद को रोक नहीं पाई। क्या हुआ? तुम बहुत ही परेशान लग रहे हो।
मेरा रिक्शा माधव नाम के आदमी ने तालाब में फेंक दिया। अगर मेरा रिक्शा मुझे नहीं मिलेगा तो मैं भूखा मर जाऊंगा।
तुम चिंता मत करो, मैं अभी तुम्हारी रिक्शा लेकर आती हूँ।
जलपरी तालाब में चली जाती है और अंदर से वो चांदी का रिक्शा निकाल कर लाती है।
ये लो तुम्हारी रिक्शा।
नहीं नहीं जादुई जलपरी, ये मेरी रिक्शा नहीं है।
जलपरी वापस तालाब में चली जाती है और इस बार वो सोने का रिक्शा लेकर आती है।
ये लो, यही है ना तुम्हारी रिक्शा?
सूर्या देखता है कि जलपरी इस बार सोने का रिक्शा लेकर आई है।
नहीं नहीं, ये रिक्शा तो सोने की है, मेरी रिक्शा तो लोहे की थी। हे जादुई जलपरी, आप मेरे लिए परेशान मत हो।
जादुई जलपरी फिर दोबारा तालाब के अंदर जाती है और इस बार जलपरी लोहे की रिक्शा लेकर आती है। तभी सूर्या खुश होकर बोलता है,
हाँ, यही तो मेरी रिक्शा है। हे जादुई जलपरी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
सूर्या अपना रिक्शा को ले जाने वाला ही होता है, तभी जादुई जलपरी बोलती है।
रुको वत्स, मैं तुम्हारी इस ईमानदारी से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम मेरी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए और फलस्वरूप मैं तुम्हें ये सोने की रिक्शा दे रही हूँ।
सूर्या बहुत ही खुश हो जाता है। वो अपने रिक्शा के साथ सोने के रिक्शा को रस्सी से बांधकर ले जाता है और अगले दिन सूर्या जलपरी से लिया हुआ सोने का रिक्शा चलाता है। सभी लोग ये देखकर बहुत चौंक जाते हैं और सूर्या वापस रिक्शा चलाने लग जाता है। एक दिन माधव सूर्या से पूछता है, अरे ये तुम्हारे पास सोने की रिक्शा कैसे आई? तभी सूर्या उसको सारी बातें बताता है और माधव ये सुनकर अपना रिक्शा तालाब के पास ले जाता है। वो अपने रिक्शा को तालाब में फेंक देता है और रोने की एक्टिंग करता है।
अरे भाई लुट गया, बर्बाद हो गया। अब मैं क्या करूँगा, रिक्शा कैसे चलाऊंगा, मेरी मदद करो। <laughs>
तभी तालाब में से जादुई जलपरी निकलती है और माधव से पूछती है, क्या हुआ, तुम इतना क्यों रो रहे हो?
हे जलपरी, मेरा रिक्शा तालाब में गिर गया, अब मैं क्या करूँगा, मेरी मदद करो।
ठीक है, मैं तुम्हारी रिक्शा अभी लेकर आती हूँ।
जादुई जलपरी तालाब के अंदर जाती है और सोने का रिक्शा लेकर आती है। तभी एकदम से माधव ये देखकर बोलता है,
अरे हाँ जादुई जलपरी, यही है मेरा रिक्शा, लाओ लाओ।
जैसे ही माधव रिक्शा लेने के लिए आगे बढ़ता है तभी जादुई जलपरी बोलती है,
रुको, आगे मत बढ़ो, तुम बड़े ही लालची और बेईमान हो, अब तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा।
ऐसा कहकर जादुई जलपरी तालाब में गायब हो जाती है।
और बेईमान रिक्शे वाला लालच में आके अपना रिक्शा गंवा देता है और उसे खाली हाथ जाना पड़ता है। तो बच्चों, हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें ज़्यादा लालच नहीं करनी चाहिए।